अगर हम 21 सदी में हैं हम विक्सीद भारत के सपन को इसी सदी में 2047 तक स्विकार करना स्विद्ध करना चाहते हैं तो बीश्वी सदी की सोच नहीं चल चकती सब्सक्राइब बीश्वी सदी का स्वार्थी एजंडा मैं और मेरा वाला जो खे लहना 21 सदी में देश को समरुद्ध नहीं विक्सीद भारत नहीं बना सकता है कॉंग्रेस इन दिनों काफी बाते हो रही ही जाती की फिर से एक बार क्यों जरूत पड़ी उनको मैं तो नहीं जानता हूं लेकिन अगर उनको जरूत पड़ी है तो पहले ज़रा अपने गरिबान में जहांके उनको पता चले का क्या किया है दलीत पीछडे और आदिवासी कॉंग्रेस जन्मजात उनकी सबसे बड़ी बिरोधी रही है और मैं तो कभी कभी सोचता हूं अगर बाबा साम नहोते न तो शायद के ऐसी एस्ट्री को आरक्षन मिलता के नहीं मिलता ये भी मेरे में में सवाब रहता हूं आदाने सवाब दीजी और मैं ये कह रहा हूं इसके पीछे मेरे पास प्रमान इनकी सोच आज से नहीं उस समय से ऐसी है मेरे पास प्रमान और मैं प्रमान के सिवाए मैं यहां कहने के लिए ही नहीं आया है और जब बाते महां से उठी है तो फिर तैयारी रखनी चाहिए उनको मेरा परिच्छे तो हो चुका है दस साल होगो एक बार और मैं हादरपुरवक नहरुजी को इन दिनों ज़्यादा याद करता हूँ क्योंकि हमारे साथ्यों के अपिक्छा रहती है उनको तो बोलो कुछ तो बोला थे अब देखे एक बार नहरुजी ने चिठी लिखी थी और यह चिठी मुख्म मंत्रियों को लिखी थी मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूँ उन्होंने लिखा था यह देश के प्रदान मंत्री पंडित नेरुजी द्वारा उस समय के देश के मुख्मंत्रियों को लिखी गई चिठी है और रेकॉड है मैं अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षण को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षण तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशलता को बढ़ावा दे जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए ये पंडित नहरु ने मुख्मंत्रियों को लिखी हुई चिठी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोधी है नहरु जी कहते थे अगर SC, ST, OBC को नौकरियों में आरक्षण मिला तो सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा और आज जो आँकरी गिनाते हैं कि इतने यहाँ है इतने यहाँ है उसका मूल यहाँ है क्योंकि उस समय उन्होंने रोग दिया था रिकूट्मेंटी मत करो अगर उस समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते तो आज यहाँ पर पहुंकते सरापती जी यह कोट मैं पढ़ रहा हूँ आप वेरिफाई कर सकते हैं मैं पंडे देरू का कोट पढ़ रहा हूँ आप वेरिफाई कर दो आप सकते हैं